नुहु आयूस वहाग द्वारा पटैल वाटीका में छटा अंतर राष्टिय योग दिवस मनाये गया। आपको बता दें कि पटैल वाटीका में सोशल डिश्टेंसिंग को ध्यान में रखते हुए योग कारेकरम का आयुचन किया गया। जिला आयरुवेदिक अधिकारी डाक्टर मंचूर बागर वैयस्वीर गहलावत ने कहा है कि योग करने से हमारा सरीर स्वस रहता है और सरीर में रोग प्रतिरोदक छमता बढ़ती है। आयुचन के सबी अधिकारियों एवं करमचारियों ने प्रोटोकॉल के अनरूप अपने घर पर ही अपनी परिवार के साथ योग किया और उसको सोसल मीटिया पर अपलोड किया। जिला अरुवेदिक अधिकारी डाक्टर मंचू बागर वेयस्वीर गहलावत ने बताया कि योग मानव जीवन के लिए बहुत चरूरी है। नियमित रूप से योग करने से मनुस्य की पाचन क्रिया ठीक रहती है। इसके अतरिक्त योग सरीर को मानसिक सक्ती के साथ सारेरिक सक्ती भी प्रदान करता है। योग को नियमित रूप से अपने जीवन में अपना कर व्यक्ति स्वस्थ जीवन जीज सकता है। आईउस भाग नुहू आप सभी से अपीर करता है कि करो योग रहो निरोग के मूल मंत्र को अपने जीवन में नियमित रूप से अपना कर स्वस्थ जीवन जीए। आप देखरें नुहू से लियाकत अली के एपोट। मैं डॉक्टर यश्बीर गहलावत आईउस भाग नुह की तरफ से आप सभी को शिक्स्थ इंटरनेशनल योगा डे के सपल आयोजन पर शुब कामनाय देता हूं। सभी का आयूस प्रोटकॉल योगा एट हूम विट फैमिली अपनाने का बहुत बहुत धन्यवाद। आप से प्रात्ना है कि योगा को आप अपने जीवन में एक रूटीन के दोर पर अपनाकर स्वस्थ रहने का परियास करें। तथा विशेश कर दूह के सभी लोगों का अभार व्यक्त करता हूं। कि उन्होंने इसे सफल बनाने में हमारा साथ दिया। श्री नरेंजर पतेल जी जो कि पातनजली के अध्यक्ष हैं। उनका विशेश रूप से धन्यवाद है। इस इंटरनेशनल योगा डे को सफल बनाने में मैं सबसे ज़्यादा अपनी डिस्ट्रिक आयोवितिक ऑफिसर डॉक्टर मंदू बंगड का विशेश रूप से धन्यवाद करना चाहता हूं। कि उन्होंने हमें मोटिवेट किया। हर प्रकार से इसे सफल बनाने के लिए हमारा साथ दिया। साथ में नूप परसाशन का वह धन्यवाद। करो जोग रहो निरो धन्यवाद।